सही और गलत का फैसला आखिर कौन करता है मेरी कमीज का रंग किसी के लिए सही होगा तो मेरा पहनावा किसी के लिए गलत किसी के लिए मेरी चमडी सावली होगी तो किसी के लिए मेरा मूँ काला ये सही और गलत के बीच में क्या है जो ना ही सही है और ना ही गलत और सही नहीं है तो क्यों नहीं है और गलत है तो सही क्यों लगता है ये सही और गलत का फैसला आखिर कौन करता है किसी को खयालों में बसाना सही है क्या अगर बाहों में कोई और हो और जो बाहों में है वो सही नहीं तो जो ख्यालों में है वो गलत कैसे अगर आपका दिल किसी को बार बार पुकारे जिसे पुकारना ना पाक हो तो क्या ये गलत होगा कि वो सामने आ जाये तो उसे अन देखा करना ना गवार हो और वो सामने है तो क्यों है क्या उसे पलभर के लिए देख लेना भी सही नहीं और गलत है तो सही क्या है ये सही और गलत का फैसला आखिर कौन करता है अगर चोरी करने की सजा मिलती है तो दिल दुखाने की सजा भी तो मिलनी चाहिए अगर अदालतों में घर तोड़ने की सुनवाई की जाती है तो घर तबाह करने की सजा भी तो मिलनी चाहिए अगर अपने जेबों को पैसों से भरना घलत है तो किसी एक इनसान को देवता जैसे पूजना सही है क्या अगर सियासत के नाम पर जंग करवाना सही है तो देश बेचने वालों को घलत कहना घलत क्यों और अगर धरम के नाम पर बटवारा करवाना सही है तो आजादी के नाम पर नारे लगाना घलत क्यों किसी एक इंसान से दिल खोल कर प्यार करना सही है तो जब वो किसी और से करता है तो मुझे सही क्यों नहीं लगता और वो सही है तो मैं गलत क्यों यह सही और गलत के बीच में कुछ होता भी है क्या जब रात की लोकल धीमे कदमों से तो सारी लोड़े उस पर लपक जाती है एक ही डिब्बा नसीब होता है औरतों को 11 बजे के बाद उस एक डिब्बे में सारी औरते चड़ जाती मैंने पूछा है कई दफे ट्विटर पर अफिशल से आपको क्या लगता है औरते 11 बजे के बाद घर से बाहर नहीं निकलती इसलिए लाद देते हैं उन्हें बोरियों के तरह एक दूसरे के ऊपर या आप सोचते हैं कि ओरतों को घर से निकलना ही नहीं चाहिए जवाब के नाम पर आई कुछ री ट्वीट्स कुछ भारी भरकम मिसौजनी और एक लंबी सी चुपी उस चुपी का शोर आज तक गूँचता है संडे की दोपहर वाली खाली डिब्बे में अगर औरत की हिफाज़त करना जरूरी नहीं तो औरत का आवाज उठाना घलत है क्या अगर निर्भय होकर मरना घलत है तो घुट-घुट कर जीना सही होगा क्या पर फिर रात की लोकल ट्रेन है तो अपने साथ धेर सारा समय लाती है तो एक हाथ यहाँ एक तांग महाँ टिका कर सपने देखने का वक्त मिल ही जाता है क्योंकि क्या है ना सपनों के तो पर होते हैं आप खुद को चाहे जितना जकड़ ले सपने तो आजाद है होटो पर उसके होटो का सपना देखना गलत है क्या बीच रात उसके छुवन की वाहिमा करना सही क्यों नहीं अगर किसी एक इंसान से तमाम उम्र प्यार करना सही है तो अमरिता का प्यार साहिर के लिए गलत था और अगर किसी एक इंसान के आरजु में तडपना गलत है तो इम्रोज का प्यार मृता के लिए गलत था क्या अगर खुदगर्जी प्यार को खत्म करती है तो उसे पैदा क्या करता है अगर ये दुनिया दुनिया वालों के हिसाब से चलती है तो हर रोज एक मजनू क्यों मरता है अगर इश्क इबादत है तो धरम के नाम पे क्यों बढ़ता है और अगर सुकून ही चाहिए तो उससे मिलने को दिल बार-बार क्यों करता है ये सही और गलत गलत और सही इसका फैसला आखिर कौन कर सकता है Thank you